हेलो दोस्तों, आज का जो ये Work From Home Update है वो टॉपर्स की तरफ से आई जो लेटेस्ट वैकेंसियां हैं उनके बारे में है। और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं इन वैकेंसियों का जो डिटेल है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, रोल है, रिक्वायरमेंट है, सैलरी पैकेज है और साथ ही साथ जो इसका एप्लीकेशन प्रोसेस है उसको बताऊंगी। और दोस्तों यहाँ पे अगर टॉपर्स की बात करें तो ये एक एजुकेशनल बेस्ड प्लेटफॉर्म है। और दोस्तों इन वैकेंसियों का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसकी बात करें तो यहाँ पे twelfth pass, under graduates, graduates, freshers, experienced, housewife सारे के सारे यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों इस जॉब के लिए लैपटॉप रिक्वायर्ड नहीं है, तो अगर आपके पास लैपटॉप या डेस्कटॉप नहीं है तो यहाँ पे आप अपने जो मोबाइल है, अपना जो स्मार्टफोन है उससे आप अपने घर में बैठे-बैठे इस जॉब को कर सकते हैं। और दोस्तों इस जॉब के लिए मेल और फीमेल दोनों ही एलिजिबल हैं। इसका जो अप्लाई मोड है वो भी ऑनलाइन है और साथ ही साथ इसे अप्लाई करना यहाँ पे बिल्कुल फ्री है, तो यहाँ पे आपको अपने जेब से एक भी पैसा लगाने की जरूरत नहीं है और आप इसे India के किसी भी लोकेशन से अप्लाई कर सकते हैं। ये पूरा permanent work from home job है। और दोस्तों यहाँ पे अगर जॉब प्रोफाइल की बात करें तो इसका जो प्रोफाइल है वो है ऑनलाइन डाउट सॉल्वर। यहाँ पे आपको जितने भी जो Student होंगे अगर उनके मन में कोई क्वेश्चन आता है तो वो आपके चैट के थ्रू आपको उस क्वेश्चन को पूछेंगे और यहाँ पे आप अपने मोबाइल से उस क्वेश्चन का सॉल्यूशन प्रोवाइड कर सकते हैं। और यहाँ पे जो फोर्थ से टेन ग्रेड वाले Student है उनको आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड कराना है। तो यहाँ पे इसका जो रिक्वायरमेंट है वो सब्जेक्ट के अनुसार है, तो इसमें से आपको कोई भी एक सब्जेक्ट जैसे बायोलॉजी हो गया, केमिस्ट्री हो गया, फिजिक्स हो गया, मैथ्स हो गया या सोशल साइंस हो गया, तो इसमें से कोई भी जो एक सब्जेक्ट है उसका आपको अच्छे से नॉलेज होना चाहिए। और दोस्तों यहाँ पे अगर सैलरी की बात करें तो ये यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड पर महीने तक की आप इनकम यहाँ पे जमा सकते हैं, पर ये जो है वो आपके जितना जो सॉल्यूशन प्रोवाइड करेंगे उसके बेस पे डिपेंड करेगा। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल में पहली बार आए हैं तो मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे जो Work From Home job की Update है वो लेके आते रहती हूँ। तो दोस्तों अब इसे सीधे अप्लाई करने के प्रोसीजर में चलते हैं। तो इसका जो लिंक है वो मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो अगर आप उसे क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये Toppr का जो वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये पूरा रिमोट जॉब है, जॉब का जो डिस्क्रिप्शन है, डिटेल है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सारा का सारा चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है। और दोस्तों यहाँ पे सब्जेक्ट भी मेंशन किया हुआ है, तो इसमें से सिर्फ आपको एक सब्जेक्ट का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि आपको इसमें से कोई भी एक सब्जेक्ट को चूज करना है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सैलरी भी मेंशन किया हुआ है fifteen thousand to twenty five thousand तक का। और साथ ही साथ यहाँ पे ये फ्लेक्सिबल टाइमिंग प्रोवाइड कर रहा है, एक्सपीरियंस भी इसमें रिक्वायर्ड नहीं है और ये permanent work from home job है। और उसके बाद अगर आप अप्लाई करते हैं इस जॉब के लिए तो अप्लाई बटन पे प्रेस करें और उसके बाद आपके पास एक इंटरफेस ओपन होगा और देख सकते हैं इसमें आपका जो बेसिक डिटेल है वही यहाँ पे आपको भरना है, जैसे कि आप हर जॉब के लिए भरते हैं। तो जैसे आपका फर्स्ट नेम हो गया, लास्ट नेम हो गया, आपका ईमेल आईडी हो गया और आपका फ़ोन नंबर हो गया। तो जो आपका फ़ोन नंबर है वो सही भरिएगा, क्योंकि किसी के थ्रू ही एसएमएस के थ्रू ही आपको कॉन्टैक्ट करते हैं अगर आप शॉर्ट लिस्टेड होते हैं तो। और उसके बाद यहाँ पे आपको अपना एड्रेस, आपका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है तो ओपन करके अपना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन भर लें। और साथ ही साथ नीचे आपको जो एक्सपीरियंस डिटेल है वो दिया हुआ है और उसमें आप देख सकते हैं नेक्स्ट उसका जो है वो समरी है, तो ये ऑप्शनल है तो इसके छोड़ सकते हैं आप। उसके बाद आपका रिज्यूम है तो आप वहाँ पे रिज्यूम भी अपलोड कर दें।
और पूरा डिटेल भरने के बाद अगर आप यहाँ पे सबमिट करते हैं तो सबमिट करने के बाद ये आपको छः दिन के अंदर बता देते हैं। अगर आप शॉर्ट लिस्टेड होते हैं तो ये आपको एसएमएस करते हैं। तो आज के लिए इतने दोस्तों। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो मुझे लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि मैं आपके लिए ऐसे जो Work From Home job के Update है वो लेके आती रहूँ। Thank you.